नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन, नायाब, अद्भुत और तेज़ी से असर करने वाला होम रेमेडी लेकर के आया हूँ, जिसके इस्तेमाल से आप अपने चेहरे के पिंपल्स और पिंपल्स के कारण होने वाले दाग धब्बों को जड़ से मिटा पाएंगे। दोस्तों, पिंपल्स एक ऐसी बीमारी है जो बहुत ही सामान्य है, बहुत सारे लड़के लड़कियां इनसे परेशान हैं। और सबसे बुरी बात मुझे पिंपल्स की ये लगती है दोस्तों, आप भी जानते होंगे कि एक बार यह हो जाती है तो ये जल्दी पीछा नहीं छोड़ती। अक्सर आपने देखा होगा लड़कों को, लड़कियों को, जिनको पिंपल्स हो जाते हैं वो तरह तरह के क्रीम्स, तरह तरह के उपाय इस्तेमाल करते हैं कि पिंपल्स से उन्हें छुटकारा मिले। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि पिंपल्स को ठीक करने के लिए वो क्रीम्स लगाते हैं और दाने और भी ज़्यादा निकलने लगते हैं। तो जो उपाय मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ, यह बिल्कुल प्राकृतिक है, बिल्कुल नेचुरल है और इस चीज़ के अंदर ऐसी दिव्य क्षमता पाई जाती है, ऐसे दिव्य गुण पाए जाते हैं, ऐसे कंपोनेंट्स पाए जाते हैं जो पिंपल्स को जड़ से मिटाने के लिए, ख़त्म करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। पिंपल्स को ठीक करने के चक्कर में लोग तरह तरह की दवाओं का इस्तेमाल करते हैं, बहुत समय लगता है, बहुत पैसा भी खर्च हो जाता है, लेकिन आराम नहीं मिलता। तो बिल्कुल मुफ्त में, बिल्कुल कम से कम खर्च में और बिल्कुल प्राकृतिक तरीके से, सुरक्षित तरीके से आप पिंपल्स को ठीक करना चाहते हैं तो ये जो रेमेडी मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ, ये आप लोगों के लिए रामबाण साबित होगा और आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी और फ़ायदेमंद साबित होगा। पिंपल्स एक बार हो जाते हैं दोस्तों, जल्दी ठीक नहीं होते जब तक आप सही चीज़ों का सही तरीके से इस्तेमाल नहीं करेंगे। और हमारी प्रकृति में, हमारी नेचर में ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके अंदर अद्भुत क्षमता पाई जाती है, जिनके जिनके अंदर विशेष गुण पाए जाते हैं, लेकिन हमें सिर्फ उनकी जानकारी नहीं होती, इसलिए हम उनका इस्तेमाल नहीं कर पाते। आज एक ऐसी ही चीज़ मैं आप लोगों के लेकर के आया हूँ जिसके अंदर पिंपल्स को रोकने की, पिंपल्स को कंट्रोल करने की और पिंपल्स को जड़ से मिटाने की अद्भुत क्षमता पाई जाती है, लेकिन आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को जानकारी नहीं होती इन चीज़ों की, इसलिए आप इस्तेमाल नहीं करते और आपको फ़ायदा नहीं मिलता। दोस्तों, रेमेडी तो मैं आप लोगों को बताऊंगा, उपाय मैं आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि कुछ ज़रूरी बात मैं आप लोगों को बताऊं, क्योंकि मेरा मकसद है कि आप लोगों को पूरा फ़ायदा मिले। अगर मैं चाहूँ तो तुरंत आपको रेमेडी और नुस्खा बता सकता हूँ, लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि इसमें ये मिला लो, उसमें वो मिला लो, ऐसे लगा लो, वैसे लगा लो, लेकिन उससे उतना फ़ायदा आपको नहीं मिलेगा जब तक आपको पूरी जानकारी न हो। तो पिंपल्स को ठीक करना चाहते हैं, दाग धब्बों को मिटाना चाहते हैं, तो यह वीडियो एक बार अपने फ़ायदे के लिए अंतिम तक ज़रूर सुनिएगा, ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, पिंपल्स होने के कारण क्या होते हैं? बहुत सारे कारण होते हैं, लेकिन कुछ कारण मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो पहला कारण है दोस्तों जेनेटिक्स, वंशानुगत।
अगर आपके पेरेंट्स को इसकी समस्या थी पिंपल्स की, तो उसके वजह से भी आपको पिंपल्स की समस्या हो सकती है। दूसरी, दूसरा कारण दोस्तों डाइट। अगर आपके खाने पीने में मिनरल्स और विटामिन्स की कमी है, उसके वजह से भी आपको पिंपल्स की समस्या हो सकती है। हार्मोनल इम्बैलेंस, हार्मोनल इम्बैलेंस से भी, हार्मोनल इम्बैलेंस से भी आपको पिंपल्स की समस्या हो सकती है। तो ये सब कुछ कारण थे जो मैंने आपको बताया, और भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं दोस्तों। खैर, ये जो रेमेडी मैं आप लोग को बताने वाला दोस्तों, यह बिल्कुल नेचुरल है और हफ्ते भर के अंदर आपको इसका असर दिखने लगेगा। यह इतना ज़्यादा कारगर है और आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को शायद इसकी जानकारी मुझे लगता है नहीं होगी। इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस रेमेडी को आपको इस्तेमाल कैसे करना है। बहुत ही छोटी सी रेमेडी है, लेकिन बहुत ही बेहतरीन है और बहुत ही आसानी से चीज़ें मिल जाएंगी आपको, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को जो रेमेडी मैं बताऊँ उसकी चीज़ें आप लोगों को बहुत ही आसानी से मिल जाए। दोस्तों, पहली चीज़ आपको इसमें लेनी है, वो लेनी है आपको गुलाब जल, रोज़ वाटर, आधा चम्मच। गुलाब जल आपको आसानी से मिल जाएगा। गुलाब जल की सबसे अच्छी खास बात होती है दोस्तों कि यह स्किन के पोर्स में जाकर डेड सेल्स को रिमूव करता है, स्किन को प्यूरिफाई करता है। तो आपको लगभग आधा चम्मच गुलाब जल लेना है और दाग धब्बों को मिटाने के साथ साथ, स्किन को फ्रेश करने के साथ साथ यह स्किन पर एक गुलाबी ग्लो लाने के लिए, गोरापन लाने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। तो आधा चम्मच आपको गुलाब जल लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको इसमें लगभग आधे चम्मच के आसपास शुद्ध एलोवेरा जेल आपको लेना है। अब एलोवेरा जेल का क्या मतलब है, क्या सीन है, आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोगों को पूरा फ़ायदा मिले और जल्दी फ़ायदा मिले। तो एक बात मैं आप लोगों को जोड़कर यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि दोस्तों, अगर आपके घर के आसपास एलोवेरा का पौधा है तो आप नेचुरल एलोवेरा का ही इस्तेमाल करें, उसका गूदा निकाल कर आप इस्तेमाल करें, वो आपको ज़्यादा फ़ायदा करेगा और जल्दी भी फ़ायदा करेगा। एलोवेरा के अंदर ऐसे गुण पाए जाते हैं, ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो स्किन के लिए हर एक मामलों में फ़ायदेमंद होते हैं, चाहे दाग धब्बों को मिटाना हो, पिंपल्स को ठीक करना हो, चेहरे की खोई हुई चमक को वापस लाना हो, सन टैनिंग को दूर करना हो या पिगमेंटेशन को दूर करना हो, स्किन की सारी दिक्कतों में एलोवेरा जेल का कोई तोड़ नहीं, कोई जोड़ नहीं। यह अपने आप में एक सस्ती, शुद्ध और एक बहुत ही बेहतरीन औषधि है स्किन के लिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप इसमें एक चुटकी, बस एक चुटकी आपको इसमें मिक्स करनी है टर्मरिक, हल्दी। एक चुटकी से आपको ज़्यादा मिक्स नहीं करनी है, सिर्फ एक चुटकी आपको टर्मरिक लेनी है। अब टर्मरिक भी आपको मार्केट में पिसी पिसाई मिल जाती है, लेकिन मैं कहूँगा कि आप टर्मरिक जो है वो खड़ी खड़ी टर्मरिक, खड़ी हल्दी लें और उसे पीस करके उसे इस्तेमाल करें, वो आप लोगों को ज़्यादा फ़ायदा करेगा, क्योंकि मार्केट में जो पिसी हुई हल्दी मिलती है उसमें मिलावट भी हो सकती है। लेकिन अगर आप हल्दी को खड़ी हल्दी खरीद करके उसे पीसेंगे तो वो हंड्रेड परसेंट शुद्ध होगा।
और हंड्रेड परसेंट शुद्ध होगा तो वो पूरा फ़ायदा करेगा। क्योंकि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया है कि जो तरीका मैं आप लोगों को बताऊंगा वो बहुत ही सिंपल होगा, लेकिन बहुत ही शुद्ध होगा, इसलिए आपको ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगा। आप लगभग उसमें एक चुटकी, एक से दो चुटकी आप हल्दी मिक्स कर लें, प्योर हल्दी को पीस करके। उसके बाद दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, इसके अंदर विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और भी बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं। तो ये है दोस्तों अमरूद, ठीक है। तो आपको अमरूद लेना है, वो अमरूद लें जो थोड़ा हरा हरा हो, ठीक है। अमरूद के छिलकों में पाया जाने वाला सिट्रिक एसिड, विटामिन सी बहुत ही बेहतरीन होता है स्किन के लिए। तो आपको क्या करना है दोस्तों कि अमरूद के छिलकों को आपको छील लेना है, ठीक है। लगभग अमरूद के पत्तों, अमरूद को आप लें और उसके छिलकों को छील करके, बस आपको छिलका इस्तेमाल करना, उसे छील लें। उसे छील करके आप लगभग एक चम्मच के आसपास उसका पाउडर, उसका पेस्ट बना लें और आप इन सारी चीज़ों में मिक्स कर दें। उसके बाद इस फेस पैक को आप अपने इस इन सबको आपस में मिलाकर एक फेस पैक तैयार कर लें और अपने चेहरे पर लगा लें। अपने चेहरे पर लगाने के बाद आप इसे आधे घंटे के लिए रखें। दिन में एक बार आप इसका इस्तेमाल करें, ठीक है। दिन में एक बार आप इसका इस्तेमाल करें, आधे घंटे के लिए लगा कर रखें, आधे घंटे के बाद धो लें। हर दिन इसका प्रयोग करें दोस्तों, आप पाएंगे कि आपके पिंपल्स और पिंपल्स के जो दाग हैं वो भी मिटेंगे और चेहरा आपका साफ होगा। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो हमारे वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।